नमस्ते फ्रेंड्स, income tax रिलेटेड और एक वीडियो में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं income tax on winning from online gaming. Online gaming से जो winning होती है, उस winning पे जो इनाम मिलता है, जो अमाउंट मिलती है, उस पर लगने वाले income tax के बारे में। तो हम सबको पता ही है कि जब से online gaming का प्रचार प्रसार हुआ है, तब से मार्केट में कई सारे online gaming के ऐप आए हैं, जिन ऐप के माध्यम से लोग online gaming कर सकते हैं और ऑनलाइन बेटिंग भी कर सकते हैं और जिसके माध्यम से winning के द्वारा वो इनकम भी कर सकते हैं। इस समय मार्केट में कई सारी online gaming और ऑनलाइन बेटिंग ऐप है, जैसे कि Dream eleven, My eleven circle, poker star, mobile premier league जिसे MPL कहते हैं, RummyCircle, अड्डा 52। तो ये जो सारी online gaming और बेटिंग ऐप है, इस ऐप पर लोगों को रजिस्ट्रेशन करवाना होता है और रजिस्ट्रेशन करने के बाद अकाउंट में कुछ पैसे जमा करवा कर इस ऐप के द्वारा लोग online gaming और बेटिंग कर सकते हैं और इसके माध्यम से winning होने पर उन्हें अमाउंट भी मिलती है, जिससे उन्हें इनकम होती है। और जब इनकम होती है तो income tax भी आता है। तो यहाँ इस वीडियो में हम लोग समझने वाले हैं कि इस online gaming और बेटिंग ऐप से जो winning होती है, उस winning पर किस प्रकार से income tax लगाया जाएगा, कब लगाया जाएगा और उसे अपने income tax रिटर्न में टैक्स पेयर्स को किस तरीके से दिखाना है। तो सबसे पहले यहाँ बात कर लेते हैं TDS की। तो income tax एक्ट का सेक्शन 194BA के अंतर्गत online gaming से जो नेट winning होती है उसके ऊपर TDS काटा जाता है। जो भी ऑनलाइन कंपनियां हैं, जो भी online gaming कंपनियां हैं, ऑनलाइन बेटिंग कंपनियां हैं, उन्हें ये TDS काटना होता है। ये TDS नेट winning के अमाउंट से काटा जाता है। व्यक्ति की जो नेट winning की अमाउंट होती है उसमें से TDS काटा जाएगा और इस TDS का जो रेट है वो है 30%। तो यहाँ online gaming से जो winning होती है उसके ऊपर 30% के रेट से TDS काटा जाता है। और ये TDS कब काटा जाएगा? जिस समय वो व्यक्ति अपने अकाउंट से अमाउंट का विड्रॉल करेगा उस समय, या अगर वो व्यक्ति विड्रॉ करता नहीं है तो साल के आखिर में नेट winning के अमाउंट से 30% के हिसाब से TDS काटा जाएगा। तो इस सेक्शन 194BA के अंतर्गत online gaming और ऑनलाइन बेटिंग से जो winning होती है उसमें से 30% के हिसाब से TDS काटा जाएगा। तो अब अगर हम बात करें कि इस online gaming और बेटिंग से होने वाली winning पर income tax कितना लगाया जाएगा, तो income tax एक्ट के सेक्शन 115BBJ के अंतर्गत इस online gaming और बेटिंग से जो winning होती है उस winning के अमाउंट पर 30% के हिसाब से income tax लगाया जाता है और उसके ऊपर सरचार्ज और सेस भी लगाया जाता है।
तो जिस किसी भी व्यक्ति को online gaming या बेटिंग से winning होती है उसे उस winning के ऊपर 30% के हिसाब से income tax देना होगा। तो ये जो TDS काटा जाएगा या income tax लगाया जाएगा ये नेट winning के अमाउंट पे लगाया जाएगा। तो यहाँ नेट winning कैसे कैलकुलेट होगी इससे भी बताया गया है। तो यहाँ आप सभी को पता ही है कि online gaming या बेटिंग करने के लिए एक यूज़र अकाउंट क्रिएट करना होता है और उस यूज़र अकाउंट में व्यक्ति को अमाउंट पहले डिपॉजिट करनी होती है और उसमें से फीस पे करके online gaming और बेटिंग करनी होती है। तो यहाँ नेट winning की अमाउंट कैसे कैलकुलेट होगी? तो वो जो यूज़र अकाउंट है उस यूज़र अकाउंट में से कोई भी व्यक्ति जब अमाउंट विड्रॉ करेगा तो जो अमाउंट वो विड्रॉ करेगा उसमें से दो अमाउंट्स को माइनस करना होगा। पहले अमाउंट, जो अमाउंट उस यूज़र ने उस यूज़र अकाउंट में डिपॉजिट की है उस अमाउंट को विड्रॉल के अमाउंट से माइनस करना होगा और साल के शुरुआत में अगर उस यूज़र अकाउंट में कोई ओपनिंग बैलेंस होगा तो उस ओपनिंग बैलेंस को भी माइनस करना होगा। तो यहाँ ये जो है विड्रॉ अमाउंट है और बी और सी जो है ये में से माइनस करना होगा। उसके बाद जो मिलेगी वो होगी नेट winning की अमाउंट। रिसीप्ट के ऊपर TDS काटा जाएगा और इसी पर income tax लगाया जाएगा। तो अब हम समझ लेते हैं कि यहाँ online gaming और बेटिंग से होने वाली इनकम को अपने ITR में किस तरीके से दिखाना है। तो ये जो online gaming या बेटिंग से इनकम होगी, जो winning होगी, उसे इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज के अंतर्गत दिखाना होता है और ये ITR 1 में नहीं दिखाया जाएगा। ये जो ऑप्शन है ये ऑप्शन ITR 1 में नहीं है, इसके लिए ITR 2 फाइल करना होगा या तो बिजनेस की इनकम है आपको तो ITR 3 फाइल करना होगा। हम इस इनकम को ITR 2 में कैसे दिखाना है ये देख लेते हैं। इसके लिए हमें यहाँ जब हम ITR 2 का फाइल करेंगे तो हमें अलग-अलग शेड्यूल्स भरने होते हैं। इसमें से एक शेड्यूल है schedule income from other sources, इसे हमें ओपन कर लेना होगा। इसके बाद यहाँ हमें एक ऑप्शन दिखाई देगा number 2, income chargeable at special rates, इसके ऊपर हमें क्लिक करना होगा। इसी के अंदर हमें वो online gaming और बेटिंग से होने वाली winning की इनकम दिखानी होगी, तो इसे हम ओपन कर लेंगे। इसके बाद यहाँ ऐड डिटेल्स के ऊपर क्लिक करना होगा। इसके बाद हमें यहाँ से नेचर ऑफ इनकम सिलेक्ट करना होता है। तो यहाँ हमें कई सारे ऑप्शन दिखाई देते हैं। यहाँ हमें एक ऑप्शन दिखाई देगा option number A two, income by way of winning from online gaming chargeable under section 115BBJ। तो यहाँ income by way of winning from online games वाले ऑप्शन पर हमें क्लिक करना होगा, इसे सिलेक्ट कर लेना होगा। उसके बाद जो हमारी winning अमाउंट है, जो नेट winning है जिसके ऊपर टैक्स लगने वाला है, वो अमाउंट यहाँ एंटर कर लेनी होगी।
इसके बाद नीचे आना होगा और यहाँ ऐड डिटेल्स के ऊपर क्लिक करके इसे ऐड कर लेना होगा। इसके बाद हमें नीचे आना है। इसके बाद यहाँ एक दस नंबर का पॉइंट दिखाई देगा, information about accrual receipt of income from other sources. इसे ओपन करके जिस भी क्वार्टर में आपको online gaming और बेटिंग से winning की इनकम हुई है उस क्वार्टर के हिसाब से वहाँ बाइफर्केशन देना होगा और उसे कंफर्म कर लेना होगा। तो यदि किसी टैक्स पेयर को online gaming और बेटिंग ऐप से winning हुई है तो यह बताए गए तरीके से अपने ITR में उसे दिखाना होगा, जिसके ऊपर 30% के हिसाब से Income Tax में टैक्स लगाया जाता है। और जो TDS कटा है उसे भी TDS में क्लेम कर लेना होगा और अपना Income Tax रिटर्न फाइल कर देना होगा। आशा करता हूँ इस वीडियो की जानकारी आपको यूज़फुल लगी हो। अगर इस वीडियो की जानकारी आपको यूज़फुल लगी है तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।